हेलो डियर स्टूडेंट्स, कैसे हैं प्यारे बच्चों आप? बच्चों, हमने आपका जो पहला चैप्टर और सेकंड चैप्टर है वो ऑलरेडी पढ़ लिया है। आज हम बात करेंगे आपके थर्ड चैप्टर यानी कि एडिशन। एडिशन का मतलब होता है हिंदी में जोड़, यस, यानी कि चीज़ों को जोड़ना। एडिशन का जो साइन होता है वो कैसा होता है? प्लस। एडिशन का साइन क्या होता है? प्लस, यानी कि एडिशन को हम दूसरे नाम से क्या जानते हैं? प्लस। किस नाम से जानते हैं? प्लस। प्लस का साइन क्या है? ऐसे। तो चीज़ों को हमें क्या करना होता है? ऐड करना होता है। यस, एडिशन हमारे डेली लाइफ में काम आता है प्यारे बच्चों। यस, चलिए आपको मैं एक पिक्चर एक्टिविटी के थ्रू एडिशन समझाता हूँ। यस प्यारे बच्चों, आप देख सकते हैं यहाँ पे क्वेश्चन क्या दिया गया है। कैन यू रीड? आप मेरे साथ पढ़ेंगे। Colour the balloons according to the given colour code. Yes प्यारे बच्चों, यहाँ पे आपको कलर कोड दिया गया है। जैसे एक बच्ची है, वो बोलती कि मेरे बलून क्या है, कितने हैं? सिक्स। जिसमें भी सिक्स आएँगे उसमें आप येलो कलर करेंगे। देन दूसरा बच्चा क्या बोलता है कि मेरे पास कितने बलून हैं? थ्री। और कलर क्या करना है? रेड। क्या करना है? रेड कलर करना है। ओके, देन नेक्स्ट क्या बताया गया है? How many balloons are there? Nine. कौन सा कलर? ब्लू। फाइव बलून के लिए येलो कलर करेंगे। ओके, तो ये कोड हमने बता दिए। चलिए अब हम एडिशन करते हैं। यस बच्चों, एट में अगर आप वन ऐड करोगे तो कितना मिलेगा? The answer is nine. Yes, तो नाइन आएगा तो यहाँ पे क्या, कौन सा colour? Blue. Two plus one three, three के लिए red colour. Two plus four six. कैसे मैंने पकड़ा? देखिए ये फोर है, फोर में टू ऐड करेंगे तो कितना हो जाएगा? सिक्स। कैसे? फाइव और सिक्स मान लेना है ऐसे, ठीक है। तो बहुत ही आसान था, ऐसे सिक्स आ गया। यस, उसके बाद फिर five plus three eight, four plus three seven, seven plus one eight, four plus one five. उसके अकॉर्डिंगली आपको कलर करना है। यस, जिसमें नहीं है उसमें कलर नहीं करना है। तो बच्चों, हमने एक्टिविटी के थ्रू सीख लिया है, अब हम आगे बढ़ेंगे। तो आगे आज हम इस चैप्टर में क्या पढ़ेंगे? सबसे पहले टू डिजिट नंबर के यस ऐड कैसे करना है बिना विदाउट रीग्रुपिंग। विदाउट रीग्रुपिंग का मतलब क्या होता है? यस, बिना किसी बोरो कैरी या फिर ग्रुप बनाए हुए। यस, उसकी प्रॉपर्टीज़ के बारे में पढ़ेंगे, एडिशन की प्रॉपर्टीज़ को पढ़ेंगे, फिर ग्रुपिंग के बारे में पढ़ेंगे, फिर उसमें भी थ्री डिजिट में नॉन विदाउट ग्रुपिंग, फिर थ्री डिजिट में ग्रुपिंग के बारे में पढ़ेंगे, ठीक है। ओके, चलिए अब हम आगे बढ़ते हैं। आगे आज हम यस, यहाँ पे मैं आपको सब्ट्रैक्शन के कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स बताना चाहता हूँ प्यारे बच्चों। देखिए, एडेंट्स क्या होते हैं और सम क्या होता है। सम का मतलब जोड़ होता है। यस, तो आप देखेंगे यहाँ पर कि जो दो नंबर हैं मैं यहाँ पे ऐड कर रहा हूँ तो इसको हम क्या बोलते हैं? एडेंट। यानी कि टू है, फोर है, सिक्स है, वन है, ये क्या है? एडेंट। और नीचे जो आंसर आ रहा है जोड़ने के बाद, that is called sum. Sum का मतलब क्या होता है? आंसर। यहाँ पे कुछ आपको इंपॉर्टेंस पॉइंट दिए गए, देखिए।
Addition means putting things together. Addition का मतलब क्या होता है? चीज़ों को एक साथ रखना। वो भी उसके लिए कौन सा साइन यूज यूज होता है? प्लस, ये वाला साइन। यस, ये साइन है। Okay, what is the sign of addition? This is the sign of addition. Addition means plus, addition means plus. Okay, the number we add are called addends. जो नंबर हम ऐड कर रहे हैं, जैसे मैंने अभी बताया, उनको एडेंट, और जो आंसर आता है उसको सम। ठीक है, तो ओके, तो आप समझ गए ना? यस, वेरी गुड। चलिए मैं आपसे क्वेश्चन पूछता हूँ प्यारे बच्चों। यस, एडिशन का मतलब क्या होता है? एडिशन का मतलब क्या है? Yes, addition means putting things together, sign. Okay, then addend किसको बोलते हैं? The number which we add is called addend and the answer we get is called sum. Very good बच्चों, अब हम यहाँ पे एडिंग टू डिजिट नंबर्स के बारे में पढ़ेंगे। ओके, चलिए मैं आपको बता दूं प्यारे बच्चों, यस, ये स्टेप्स हैं। यहाँ पे देखिए कैसे ये बच्ची कैलकुलेशन कर रही है, तो हम भी यहाँ पे कैलकुलेशन करेंगे। यहाँ दिया गया है कि विधि एक लड़की है जिसके पास कितने क्रेयॉन्स ब्लू वाले हैं? 27, रेड 10 और ग्रीन, यस ग्रीन है 31। कितने हैं? 31। ओके, चलिए अब हम आगे बढ़ते हैं। तो आपको इन सबको ऐसे लिख लेना है। यस, 27, 10, 31 और नीचे लास्ट में कौन सा साइन यूज़ करना है? प्लस। 7 में 1 ऐड करोगे तो क्या आएगा? 8। लेकिन 7 में 0 डालोगे तो क्या आंसर आएगा? हमें पता है कि कभी भी कोई नंबर 0 में अगर प्लस होता है तो आंसर खुद आता है। यस, जैसे मान लो कि 6 है, 6 में अगर 0 ऐड करोगे तो आंसर 6 ही आएगा, 1 में 0 ऐड करोगे तो आंसर 1 ही आएगा। ऐसे 7 में 0 ऐड करोगे तो 7 आएगा, 7 प्लस 1 8। ओके, अब यहाँ पे अब हम ये टेंस के प्लेस पे आते हैं, ये तो वंस का प्लेस का कर लिया, अब टेंस के प्लेस पे 2 plus 1 3, 3 plus 3 6। What is the answer? 68। Very good बच्चों। तो विधि के पास कितने क्रेयॉन्स हुए? यस, विधि के पास 68 क्रेयॉन्स हुए। ओके, चलिए बच्चों अब हम आज एक्सरसाइज आपका थ्री ए सॉल्व करते हैं। ओके, चलिए ये एक्सरसाइज कैसे सॉल्व करना है? एडिशन करना है बच्चों को। क्या करना है? एडिशन। देखिए सबसे पहले क्या दिया गया? Twenty six plus forty three, तो two plus six plus four three. Now find out the answer. Six plus three nine, four plus two six. Okay, अब ये ट्वेंटी फाइव प्लस फिफ्टी थ्री, तो फिंगर में काउंटिंग करिए। यस, 5 है, 5 के बाद 5, 5 के बाद क्या? 6 7 8। यस, तो 3 टाइम ऐड करना है तो 8 आंसर आएगा। क्या आएगा? 8। देन 2 में 5 ऐड करें, आंसर इज 7। कितने आएंगे? 7। Okay, then 75 plus 11। Okay, तो इसका आंसर क्या आएगा? Five plus one six, seven plus one eight. What is the answer? Eighty six. Okay, चलिए अब हम नेक्स्ट एक्सरसाइज आपका सॉल्व करेंगे। यहाँ पर आपको थ्री डिजिट नंबर दिया गया है। आपने देखा हमने बिना किसी प्लस माइनस एडिशन सब्ट्रैक्शन के ये इजीली कर लिया। अब हम ये एक्सरसाइज सॉल्व करेंगे। चलिए, पहला क्या है? Eighty three, fourteen, then two, तो हमेशा राइट हैंड साइड से लिखना है और यहाँ पे कुछ नहीं है तो ज़ीरो। थ्री प्लस फोर, तो थ्री पे फोर ऐड करो, फिंगर से काउंट करो, थ्री फिर four five six seven, seven, seven plus two nine, yes, फिर eight plus one nine, ninety nine is the answer. यहाँ पर twenty four plus forty two plus twenty two add करिए, फोर प्लस टू, यस, कितना होगा? Six, six plus two eight, two plus four six, six plus two eight, answer is eighty eight. Okay, now the next eleven plus thirty three then twenty two plus करो, one plus three four, four plus two five six, one plus three four, four plus five six, answer is sixty six. वाह प्यारे बच्चों, आपने तो बड़ी ही आसानी के साथ ये एक्सरसाइज सॉल्व कर लिया है। ओके, चलिए प्यारे बच्चों, अब हम आगे पढ़ेंगे किसके बारे में? एडिशन के बारे में, प्रॉपर्टीज़ ऑफ एडिशन। देखिए प्रॉपर्टीज़ का मतलब क्या होता है? रूल्स। यस, देखिए कोई भी चीज़ जब ऐड करते हैं तो आपको ऐसे काउंट करना है। देखिए ये थ्री बॉल हैं और ये सॉरी ये टू बॉल हैं, ये थ्री बॉल हैं, तो सबको काउंट करो one two three four five, तो आंसर क्या आता है? फाइव। वैसे ही फाइव बॉल एक साथ काउंट कर लिया, समझ गए? यस, ओके। अब नेक्स्ट चलिए इसको काउंट करते हैं, one ball two ball three ball, three ball लिखा है, फिर वन बॉल टू बॉल, वापस काउंटिंग। अब यहाँ पे देखो one two three four five, अगर हम यहाँ से पूरा ये सब काउंट एक साथ करें तो one two three four five, yes, कितना इजी है। ओके, तो बहुत ही आसान है प्यारे बच्चों। इसका मतलब ये हुआ कि कोई भी नंबर कहीं से भी आप ऐड करो, यस, एडिशन में आंसर सेम आता है। यस, मान लेते हैं कि मैंने थ्री प्लस टू किया तो फाइव आया, अगर मैंने टू प्लस थ्री करूँगा तो भी आंसर क्या आएगा? फाइव ही आएगा। ओके, चलिए अब आगे बढ़ते हैं। अब हम बात करेंगे प्रॉपर्टी ऑफ ज़ीरो की। बच्चों ज़ीरो एक बहुत ही इंपॉर्टेंट नंबर है, ठीक है, लेकिन क्या आप जानते हो कि कभी भी कोई नंबर ज़ीरो में ऐड होता है तो आंसर क्या आता है? खुद। जैसे फोर ज़ीरो में ऐड हुआ तो आंसर फोर ही आएगा, सिक्स अगर ज़ीरो में ऐड होगा तो आंसर क्या आएगा? सिक्स। वेरी गुड प्यारे बच्चों, वेरी गुड। ओके, चलिए अब प्यारे बच्चों आपका यहाँ पे आंसर आ गया है। What is next question आ गया है। क्या है क्वेश्चन? Three B.
क्या दिया गया है थ्री बी में? थ्री बी में आपको फिलिंग द ब्लैंक्स दिया गया है। का क्या आप मेरी ये फिलिंग द ब्लैंक्स सॉल्व करने में हेल्प करेंगे? ओके बच्चों, अभी हमने ज़ीरो की प्रॉपर्टी पढ़ी। मैं क्या ऐसा नंबर ऐड करूँ? देखिए अगर 15 सपोज मान लीजिए ज़ीरो में ऐड होगा तो आंसर क्या आएगा? 15। वेरी गुड। तो और अब यहाँ पे देखिए डैश ज़ीरो में क्या ऐड हुआ होगा तो आंसर 42 आया होगा। तो आप बोलोगे सर ये तो 42 ऐड होना चाहिए तब ज़ीरो 42 आंसर आएगा, ऐसे। ठीक है, ऐसे यहाँ पर भी देखिए six plus four equal to, देखिए ये लेफ्ट हैंड साइड है, ये राइट हैंड साइड, दोनों इक्वल रहने चाहिए। तो सिक्स प्लस फोर, यहाँ पे सिर्फ फोर दिया, सिक्स मिसिंग है तो हमें सिक्स सिर्फ लिखना है यहाँ पे, ठीक है। ऐसे ही यहाँ पर एडिशन बोला गया है तो five plus two seven, two plus one three, thirty seven यहाँ पे आंसर आएगा। ओके ओके नेक्स्ट अब यहाँ पे हम सॉल्व कर लेते हैं। अब क्या ऐसा ऐड होगा तो ट्वेंटी, ट्वेंटी एट खुद आ जाएगा, तो आंसर क्या है? ज़ीरो। यहाँ पे आप देखेंगे तो सेवनटीन लिखा हुआ है ऑलरेडी, क्या नहीं लिखा है? ट्वेल्व, तो हम यहाँ पे क्या लिख देंगे? ट्वेल्व, तो मिसिंग था। ओके तो प्यारे बच्चों हमने ये एक्सरसाइज भी सॉल्व कर ली बड़े ही आराम के साथ। ओके ओके अब हम आगे बात करेंगे किसके बारे में प्यारे बच्चों? अब हम आगे बात करेंगे addition with regrouping. Yes, regrouping के साथ। देखिए रीग्रुपिंग में क्या होता है? बोरो होता है, कैरी होता है, जैसे आप यहाँ पे देख सकते हैं। यस, कि हम नंबर्स को अरेंज करते हैं। चलिए पढ़ते हैं। Regrouping to ten, regrouping to ten में कैसे ऐड करते हैं? When you have more than nine ones you can regroup the one, you can regroup tens as one. Sometime when you add you need to regroups. देखिए प्यारे बच्चों यहाँ पे आपको दिया गया है, मान लेते हैं सिक्स वंस है और फोर वंस है, उनको ऐड करेंगे तो टेन वंस बनेगा। यस, तो टेन वंस, अगर हम इसको ऐसे भी लिख सकते हैं, टेन वंस की जगह हम वन और टेन कर दें तो ऐसा भी लिख सकते हैं, तो ये रीग्रुपिंग हो गया। यस, इसी के साथ में आपको एक एग्जाम्पल दिया गया है। क्या है क्वेश्चन? क्वेश्चन ये है, Seba join a poetry class and made twenty six pot, she made four more pots at home, how many pot did she Sheba make? तो आप देखेंगे उसने 26 प्लस फोर पोट बनाए। राइट हैंड साइड से हमेशा नंबर लिखिए, यहाँ पे जब नंबर नहीं आए तो उसके नीचे ज़ीरो डाल देना है। ठीक है प्यारे बच्चों, तो आप देखेंगे यस कि इसका आंसर हमें फाइंड आउट करना है। यस, तो चलिए स्टेप बाय स्टेप करते हैं सॉल्व। 26 प्लस फोर ज़ीरो का आंसर क्या आएगा तो वो हम फाइंड आउट करेंगे। आपको मैं बता दूं प्यारे बच्चों, ये जो हमें दिया गया है सिक्स प्लस फोर, तो देखिए इसको ऐड करने के बाद ये ऐसा बना टोटल।
यस, फिर नाइन प्लस वन करेंगे तो भी आपको ऐसा मिलेगा। तो ये जस्ट पजल की मदद से, स्क्वायर की मदद से आपको समझाया गया है। तो चलिए प्यारे बच्चों, हमारा क्वेश्चन था कि सर अगर हम ट्वेंटी सिक्स प्लस फोर करेंगे तो how much we get. तो देखिए प्यारे बच्चों, आपको रीग्रुपिंग का तरीका बताया गया है कि सबसे पहले आप क्या करिए, वंस और टेंस लिखिए, नंबर को हमेशा राइट हैंड साइड से लिखिए। तो six two then four plus, अब आंसर निकालिए। तो हमें पता है प्यारे बच्चों, मैं साइड में करके आपको दिखाता हूँ, यहाँ पे ज़ीरो, यहाँ पे फोर, ऐसे आएगा। ओके, मैं आपको आपके तरीके से बताता हूँ। पहले वंस राइट हैंड साइड से लिखते हैं प्यारे बच्चों, left right hand side, six two four, कुछ नहीं तो ज़ीरो, then plus, ठीक है। सिक्स प्लस फोर हमें पता है सबको टेन आता है। कैसे? यस, मान लेते हैं ये सिक्स बॉल है, one two three four five six, और फोर बॉल और है, वन टू थ्री फोर। आप काउंटिंग करिए, one two three four five six seven eight nine ten. तो टेन का जो वन डिजिट होगा, यस, जैसे देखिए ये टेन है, टेन का ये वंस डिजिट है, तो इसको ही हम यहाँ पे लिख सकते हैं। हम ये नहीं लिखेंगे, इसको हम कहाँ लिखेंगे, ऊपर एज अ कैरी, यस, ऊपर एज अ कैरी लिखेंगे, यस, और इसको राउंड कर देंगे। अब हम यहाँ पे देखेंगे तो टू है, टू के ऊपर क्या है, वन, तो two plus one three, three plus zero, तो answer is three, answer is thirty. What is the answer, thirty. तो जब हम ये कैरी वाला काम करते हैं, यस, एक वंस का डिजिट लिखते हैं और एक नंबर दूसरे को दे देते हैं, तो उसको रीग्रुपिंग कहते हैं। Okay, the answer is thirty pot. What, how many pot she made? <coughs> Thirty pots. Okay, very good बच्चों, यहाँ पे आपको बताया गया है कैरी के साथ बोरो करना। यस, तो प्यारे बच्चों ऐसे ही और भी नंबर्स हो सकते हैं जिनको आप रीग्रुपिंग कर सकते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल यहाँ पे बताया गया कि एक विलेज है, उसमें पॉन्ड है, ट्वेंटी फोर फिशेस हैं, एटीन फ्रॉग हैं। अब बताइए कितने टोटल उसके अंदर एक्वाटिक एनिमल्स हैं। तो उसके लिए भी हमें यहाँ पे बताया गया कि सबसे पहले तो आप क्या करिए, नंबर्स को लिख लीजिए राइट हैंड साइड से, सबको ऐड करिए। Four plus eight answer is twelve, twelve का two one carry, yes, one plus two three, three plus one four, answer is forty two. Yes, यहाँ का डुप्ली यहाँ पे बताया गया है, आंसर is forty two. वाह प्यारे बच्चों, तो आपने ये एक्सरसाइज भी सॉल्व कर ली, यानी कि कितने टोटल एक्वाटिक एनिमल्स हैं, there are forty two aquatic animals. कितने एक्वाटिक एनिमल्स हैं, forty two aquatic animals. Okay okay प्यारे बच्चों।